Hello students, study medium channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Bihar Bsc Nursing Bcece 2023 का जो फॉर्म है वो ऑफिशियली अनाउंसमेंट कर दिया गया है। ये फॉर्म आप आज से भर सकते हो, ठीक है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा फॉर्म को कैसे भरना है, स्टेप बाय स्टेप जानकारी मिलेगी और फॉर्म भरते वक्त आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा पूरी जानकारी मिलेगी एक ही वीडियो में। आपको और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, तभी आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा इस फॉर्म के रिगार्डिंग। ओके, तो वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और जितने भी नए स्टूडेंट्स आए हैं पहली बार हमारे चैनल में, चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बता दूं, जो भी Bcece का तैयारी करना चाहते हो वो हमारे ऐप में आए। ऐप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या फिर आप प्ले स्टोर में जाकर सर्च करना Study Medium, यहाँ पे आपको कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी सभी विषयों की, सिर्फ और सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये में। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर संपर्क करें। और आपके लिए एक बहुत ही अच्छा चीज़ आपको हमारे ऐप में दिखेगी, वो है Chapterwise Notes, बारह हज़ार Objective Questions का एक ऐसा Pdf जिसमें सभी क्वेश्चंस, सभी Previous Year Questions को शामिल करके बनाया गया। ये एक ऐसा क्वेश्चंस बैंक है जिसको अगर पढ़ लेते हो तो आपका इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछेगा। इसमें Mock set, प्रैक्टिस सेट सब कुछ मिल जाएंगे। इसकी भी एक नाम मात्र फी है, ये आप हमारे ऐप में जाकर डाउनलोड कर सकते हो। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पे संपर्क करें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये फॉर्म भरने के लिए आपको इस वेबसाइट में जाना है, आप सभी नोट कर लीजिए, ये वाला वेबसाइट आपको सर्च करना है, ठीक है। यहाँ पे जाने के बाद आपको ये फॉर्म भरने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे क्या-क्या पोस्ट है ये यहाँ पे मेंशन किया, आप ये देख सकते हो। कृषि विभाग भी है, फार्मेसी भी है, चिकित्सा विभाग है जिसमें बीएससी नर्सिंग आता है, ठीक है। ये सारे पोस्ट का कंबाइंड फॉर्म भराया जाएगा। वेबसाइट तो हमने आपको बता ही दिया, आप ये देख सकते हो, ये रहा वेबसाइट, ठीक है। ये वेबसाइट में जाने के बाद आपको online application portal of Bcece 2023 वाले सेक्शन पे जाके क्लिक करना है। ये एक लिंक आपको दिखेगा, इसमें जाके क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद आपके पास ऑप्शन आएगा अप्लाई ऑनलाइन बटन, ठीक है। अप्लाई ऑनलाइन बटन, जो अप्लाई ऑनलाइन वाला दिखेगा उसको आपको क्लिक करना है। उसको आपको क्लिक करने के बाद आपके पास वो एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूँ ये फॉर्म को कैसे भरना है। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, स्टेप वन पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। और रजिस्ट्रेशन में एक चीज़ सबसे ध्यान देने वाली बात है कि आप जब रजिस्ट्रेशन करोगे तो आपको दो चीज़ लगेंगे, एक मोबाइल नंबर, ठीक है, और दूसरा ईमेल आईडी। तो ये मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वही नंबर और वही ईमेल आईडी देना है जो आपका एक्टिव है, जो आपका चल रहा है। मतलब ऐसा ईमेल आईडी जिसका पासवर्ड आपको पता है और ऐसा मोबाइल जिसमें आपका रिचार्ज है, ठीक है। क्योंकि इसमें आपका ओटीपी आता है, ओटीपी आएगा वेरिफिकेशन के लिए, कोड आता है, ठीक है, और उसी कोड से ये वेरीफाई होता है। अगर रिचार्ज नहीं रहेगा या अगर आपके पास पासवर्ड नहीं रहेगा तो फिर आप ये कोड नहीं एक्सेस कर पाओगे। उसके बाद कोई भी डिटेल्स आएगा तो आपको इसी ईमेल में भेजा जाएगा, जैसे एडमिट कार्ड आ गया या फिर कुछ भी, तो इस मोबाइल नंबर पर मैसेज आएगा, तो ये दोनों एक्टिव देना है, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं है कि अपना ही देना, अपने घर के किसी भी सदस्य का भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक्टिव होना चाहिए। ओके, तो आप मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डाल के अपना जो नाम है और जो भी बाकी एड्रेस वगैरह वो सब डाल के आप पहला स्टेप कंप्लीट कर लेना रजिस्ट्रेशन का, ठीक है। बहुत ही आसान है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको एक यूज़र नेम मिलेगा, ठीक है। यूज़र नेम आपको मिलेगा, वो आपके ईमेल आईडी में भेजा गया जाएगा, ठीक है। यूज़र नेम जो होगा वो ईमेल आईडी में भेजा जाएगा। ओके, पासवर्ड तो आप क्रिएट क्रिएट करोगे। उसके बाद जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो फिर आपको स्टेप टू में आना है। स्टेप टू में क्या आएगा, इसमें आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालना है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपको क्या क्या डालना है, तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करने के बाद फिर आप लॉगिन करोगे। लॉगिन करने के बाद कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालना है और पर्सनल इन्फॉर्मेशन पूरी तरह डालने के बाद आपको वहाँ पे सबमिट एंड कंटिन्यू बटन दिखेगा, ठीक है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जो आपका एड्रेस, फादर्स नेम, ये सब डाला जाता है, ठीक है। उसके बाद आपको सबमिट वाले बटन को क्लिक करना है। उसके बाद आप सबमिट कर जाओगे और थर्ड स्टेप पे आप आ जाओगे। थर्ड स्टेप पे आपको क्या करना है, अपलोड फोटो और सिग्नेचर, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। सिग्नेचर जो होगा वो जो है ना, वो आपका करंट का होना चाहिए अभी का, और उसको स्कैन करके आपको रखना है, ठीक है। तो सिग्नेचर और फोटो भी आपका करंट होना चाहिए और इसको स्कैन करके आपको रखना है और ये दोनों आपको अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद फिर आपको सबमिट एंड कंटिन्यू ऑप्शन दिखेगा, उसको आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप चल जाओगे स्टेप फोर पे। स्टेप फोर में आपको क्या डालना है, एजुकेशन इन्फॉर्मेशन, ठीक है। जितना भी आपका एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन से इसमें आपको क्या करना है, फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आप यहाँ पे आओगे और यहाँ पे आप अपना शैक्षणिक योग्यता मतलब मार्कशीट ट्वेल्थ का, ठीक है, और टेंथ का, ये दोनों लगेगा। टेंथ का डिटेल्स और ट्वेल्थ का डिटेल्स आपको यहाँ पे अपलोड करना है, कंप्यूटर स्क्रीन पर आपको अपलोड करना है, ठीक है। यही आपका डॉक्यूमेंट्स है और कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं चाहिए। ये दोनों आपको अपलोड करना है और उसके बाद फिर सबमिट एंड कंटिन्यू बटन को क्लिक करना है। जैसे सबमिट और कंटिन्यू करोगे फिर आप चल जाओगे आगे स्टेप फाइव में, ठीक है। स्टेप फाइव में जाओगे, यहाँ पे आपको देखिएगा प्रीव्यू योर एप्लीकेशंस, मतलब जितने भी आपने भरे हैं नाम एड्रेस जो भी, वो आपके सामने एक फॉर्म बन के इस तरह से आ जाएगा, आप उसको प्रीव्यू कर लेना। इसका ये मतलब हुआ कि कहीं भी आपको कोई गलती दिख रही है तो आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो, नीचे आपको एडिट ऑप्शन दिखेगी, ठीक है। अगर आपको कोई भी गलती दिख रही है तो यहाँ पे आप एडिट कर सकते हो, और अगर यहाँ पे एडिट नहीं करोगे तो फिर आगे आपका एडिट नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे एडिट का ऑप्शन आएगा और एक सबमिट का ऑप्शन आएगा।
अगर आप देखोगे सारा सही है तो फिर आप सबमिट वाले ऑप्शन को क्लिक करोगे और नहीं तो आप एडिट करोगे, ठीक है। उसके बाद सबमिट कर दोगे तो सबमिट हो गया। अब आप ध्यान दो कि आपका कोई भी गलती होने पर वो अब आपका चेंज नहीं होने वाला, आपका फाइनल सबमिट हो चुका है। अब आपके पास स्टेप सिक्स आएगा, वो आएगा पेमेंट ऑफ एग्जामिनेशंस फ़ी। यहाँ पे आपको पेमेंट करने का ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। वो वाला पेज खट हट गया, ठीक है, जहाँ पे आपने पूरा डिटेल्स डाला था और आपने फाइनल सबमिट कर दिया। अब वहाँ से क्या होगा, फॉर्म आपका आगे बढ़ गया पेमेंट ऑप्शन पे। अब यहाँ पे आप कोई भी चेंजेस नहीं कर पाओगे। अब बस आप जब भी यहाँ पे लॉगिन करोगे पेमेंट ऑप्शन आएगा। अगर अभी आप पेमेंट नहीं करना चाहते हो तो इतना दूर करके आप छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं, आप यहाँ से निकल सकते हो। दो दिन तीन दिन के बाद फिर आप पेमेंट कर सकते हो। दो दिन तीन दिन के बाद फिर आप आओगे, लॉगिन करोगे, ठीक है। जैसे लॉगिन करोगे आप इसी पेज में रिडायरेक्ट हो जाओगे, पेमेंट वाले पेज में। इसके पहले जो भी ऑप्शन आ रहा था वो आपका हट जाएगा। यहाँ पे आने के बाद आपको ऑनलाइन पेमेंट मेथड दिखेगा, यहाँ पे आप पेमेंट कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आप यूपीआई से कर सकते हो, ये सबसे आसान होता है। डेबिट कार्ड भी कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड, ये सभी कर सकते हो। और इसमें करना कितना है देखो, तो जो अभ्यर्थी सामान्य या आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग के पीसीएम और पीसीबी ग्रुप से हैं या फिर पीसीए, एमसीए, ये सभी ग्रुप से हैं, तो उनको एक हज़ार रुपये की राशि देना पड़ेगा, ठीक है। मतलब हंड्रेड वन थाउजेंड आपका फ़ी रहेगा। और उसके बाद यहाँ पे बोला गया जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, दिव्यांग कोटि के लिए जो सब्जेक्ट ग्रुप के परीक्षा हेतु पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे, तो इनको फाइव हंड्रेड देना पड़ेगा। आगे एक और ऑप्शन है, यहाँ पे देखो, सामान्य आर्थिक रूप से कमज़ोर, पिछड़ा वर्ग और अन्य चारों चारों विषयों वाले पीसीएमबी जो होते हैं, जैसे एक तो हो गया ऊपर वाला जो था वो पीसीएम या तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ या तो पीसीबी, ठीक है, ये वाले के लिए मैंने बताया। और अभी जो है कि पीसीएमबी चारों सब्जेक्ट रखे हैं, वो भी एग्जाम दे सकते हैं, तो उनका जो फ़ी है वो अलग है, उनको एक हज़ार एक सौ लगेंगे और जितने भी कैटेगरी वाइज हैं उनको पाँच सौ पचास लगेंगे, ठीक है। सौ रुपया और पचास रुपया ज़्यादा लगेगा एक सब्जेक्ट ज़्यादा होने की वजह से, एग्ज़ाम भी ज़्यादा होगा। तो ये पेमेंट कर लोगे, ये पेमेंट करने के बाद आपके पास जो रसीद आएगा उसको आप प्रिंट आउट करके रख लेना। उसके बाद आप आओगे स्टेप सेवन पे, यहाँ पे आपको बोलेगा download part one and part टू। मतलब आप जो पार्ट वन और पार्ट टू में जो भी भरे थे उसको आपको डाउनलोड करके प्रिंट करके रख लेना है, क्योंकि यही आपका आगे काम देने वाला है, ठीक है। और यही आपका एप्लीकेशन फॉर्म होगा, इसको पूरी तरह से आप डाउनलोड करके रख लेना, आगे आपका काम देगा। अब मैं आपको बता दूं कि ये डेट वगैरह क्या-क्या अभी तक मेंशन किया गया है। तो यहाँ पे ऑनलाइन करने की जो तिथि है वो सात से शुरू है, मतलब आज से। क्लोजिंग डेट यहाँ पे दिया गया है कब तक ये फॉर्म आप भर सकते हो, तो दो जून तक, ठीक है। दो जून से पहले आप भर देना, बिल्कुल भी टाइम नहीं है, उससे पहले ही भर देना, ठीक है। अगर आप पेमेंट कर रहे हो और यहाँ पे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड ये सब, तो आप एक दिन बाद पेमेंट कर सकते हो। मतलब मैंने बोला ना कि दो तारीख को अगर भर के आप छोड़ देते हो तो तीन तारीख को भी आप पेमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और ऑनलाइन एडिटिंग करना है तो वो आप चार तारीख से पाँच तारीख के बीच कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको एडिटिंग करना है तो चार से पाँच के बीच कर सकते हो। आपकी एडमिट कार्ड कब आएगी तो वो अभी डेट यहाँ पे मेंशन नहीं है, और एग्जाम कब होगी उसकी डेट मेंशन नहीं है। तो जब भी वो डेट मेंशन होगी सबसे पहले हम अपने चैनल पे आपको अपडेट दे देंगे, ठीक है। तो आप सभी को समझ में आ गया फॉर्म कैसे भरनी है, इसकी फ़ी क्या लगेगी, इसकी डॉक्यूमेंट्स क्या लगेगी, मैंने कंप्लीट डिटेल्स दे दिया। अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर आप पहली बार चैनल में आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा, ठीक है। और सभी के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, ओके। अगर आप अभी तक इसकी तैयारी नहीं शुरू किए हो तो जल्दी शुरू कर दो। हमारे साथ जुड़ के हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए। हमारे ऐप का नाम है Study Medium और इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यहाँ पे हमने Class स्टार्ट करवा दिया है Bihar Bsc Nursing की, जिसमें सभी विषयों की तैयारी होगी और सभी टाइप के क्लासेस, नोट्स, मटेरियल सब कुछ मिलेगा। नाम है जीत बैच और इसकी फ़ी अभी तक का सबसे सस्ता नर्सिंग क्लासेस की फ़ी सिर्फ और सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये, ठीक है। आप पता कर सकते हो, इससे सस्ती कहीं भी आपको नर्सिंग क्लासेस नहीं मिलेगी। और ये कंप्लीट कोर्स की फ़ी है, एक महीने की नहीं है, कंप्लीट कोर्स। जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता तब तक आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आपको प्रैक्टिस के लिए हमने एक बहुत बड़ा क्वेश्चंस बैंक बनाया हुआ है जिसमें बारह हज़ार क्वेश्चन है, बारह हज़ार क्वेश्चन, जिसमें ऑल Previous Year Questions को इंक्लूड किया गया है। एनसीईआरटी का जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ का जितना भी Chapterwise क्वेश्चन है ना, ऑब्जेक्टिव माध्यम में, वो आपको इस Pdf में दिख जाएगा। ये चैप्टर वाइज है, एनसीईआरटी में आप थ्योरी पढ़ते हो लेकिन यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव मिलेगा, ठीक है। साथ में हंड्रेड Mock set और पचास प्रैक्टिस सेट मिलेगा और ये कंप्लीट आपको दो सौ निन्यानवे रुपये में मिलेगा, ठीक है। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर संपर्क करें। कोर्स के साथ जुड़ना हो या, या Pdf लेना हो, दोनों ही, तो आप इस नंबर पर हमें संपर्क करें या फिर इस नंबर पर पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेज दे इसी नंबर के व्हाट्सएप में, तो आपका कोर्स चालू हो जाएगा, ठीक है। आज ही जुड़ जाओ, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना, आपका एग्जाम बहुत जल्दी होने वाला है। तो जो लोग अभी से पढ़ाई करोगे उन्हीं को सिलेक्शन मिलेगा, अदरवाइज आप अगर लेट करते हो तो आपको दिक्कत होने वाली है क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। इसकी क्लासेस हम लोग यूट्यूब में चला रहे हैं। यूट्यूब में क्लासेस अगर देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, जाके देखो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए और इन्फॉर्मेशन अगर आपको सही में पसंद आया तो चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा और सभी के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।